ठीक है, तो हमारा अगला टॉपिक है occupationalhealth. क्लास शुरू करने से पहले मैं बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं छोटा सा टॉपिक occupationalhealth. सबसे पहली चीज़ कि भाई occupationalhealth का मतलब क्या होता है। occupationalhealth हमारा जो मुख्य उद्देश्य होता है occupationalhealth के बारे में पढ़ने का या उसके बारे में स्टडी करने का, वो पहली चीज़ जो लोग काम कर रहे हैं यानी कि जो वर्कर्स हैं उनकी फिज़िकल, मेंटल और सोशल हेल्थ या सोशल वेलबींग जो होती है उसको हमें प्रमोट करना है और मेंटेन करके रखना है अच्छे लेवल पे। ये एक पहला उद्देश्य होता है occupationalhealth को पढ़ने का कि भाई जो लोग काम कर रहे हैं, हेल्थ की डेफिनेशन क्या होती है, फिजिकल, मेंटल और सोशल हेल्थ पे ध्यान देना। तो वही occupationalhealth का भी मुख्य उद्देश्य है कि वर्कर्स जो किसी भी ऑक्यूपेशन में हैं उनकी फिजिकल, मेंटल और सोशल वेलबींग पे ध्यान देना और उसको मेंटेन करके रखना। सेकेंड थिंग is कि उनको उनकी वर्किंग कंडीशन की वजह से बीमार होने से बचाना। बीमार होने से बचाना यानी डिपार्चर फ्रॉम हेल्थ नहीं होने देना, यानी कि अच्छी हेल्थ से दूर नहीं होने देना उनकी वर्किंग कंडीशन से, तो उसको प्रिवेंट करना भी occupationalhealth का एक उद्देश्य होता है। तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है, जो हमने अर्गोनॉमिक्स में भी पढ़ी थी, क्या कि जो वर्कर्स हैं उनको ऐसा ऑक्यूपेशनल एनवायरनमेंट देना जो कि इनकी फिजियोलॉजिकल एबिलिटी के हिसाब से हो और साइकोलॉजिकल नीड के हिसाब से हो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बहुत सिंपल है। फिजियोलॉजिकल एबिलिटी, भाई कोई बंदा है जिसका ना स्टेमिना एक नंबर है, तो उसकी साइकोलॉजिकल नीड क्या रहेगी? उसको बढ़िया, अ, दौड़ भाग वाला काम चाहिए है, उसको बैठे बैठे वाला काम नहीं चाहिए। तो आप उसको ऐसा ऑक्यूपेशनल एनवायरनमेंट दोगे, ऐसे एनवायरनमेंट में प्लेस करोगे या मेंटेन करके रखोगे जहाँ पे स्टेमिना का ज़्यादा इस्तेमाल होता हो और दौड़ भाग करने की ज़्यादा ज़रूरत हो। फॉर एग्जांपल आपने उसको दे दिया, भाई तू थर्ड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे काम करने जाया करेगा, तू फर्स्ट फ्लोर से फिफ्थ फ्लोर पे काम करने जाया करेगा, तू फिफ्थ से फर्स्ट फ्लोर पे। That is उसकी एबिलिटी को ढंग से इस्तेमाल कर रहे हो और उसकी साइकोलॉजिकल नीड के हिसाब से। वहीं अगर दूसरा बंदा है जिसके पास अच्छी खासी स्ट्रेंथ है मगर ना उसको दौड़ भाग नहीं पसंद है, उसको ना, आ, बैठे बैठे वाला काम पसंद है कि हमको ना ज़्यादा दौड़ भाग नहीं करनी, हमसे ये खूब सारा हैवी वेट उठवा लो, सब कुछ करवा लो, पर हमको ये फर्स्ट फ्लोर फिफ्थ फ्लोर नहीं करना, खूब हैवी हैवी काम हम कर देंगे। तो उसकी फिजियोलॉजिकल एबिलिटी क्या है कि उसके पास स्ट्रेंथ बहुत है। साइकोलॉजिकल नीड क्या है कि हमको ना दौड़ भाग वाला काम नहीं करवाना, हमको एक ही फ्लोर पे जितना भारी भारी सामान उठवाना है उठवा लो।
फिर हम थोड़ा सा रेस्ट करेंगे, फिर हम काम करेंगे, फिर रेस्ट करेंगे। तो अगर तुमने स्टेमिना वाले को स्ट्रेंथ वाले पे दे दिया तो पंगा हो जाएगा, दौड़ भाग वाले को बैठे बैठे दे दिया या बैठे बैठे वाले को दौड़ भाग करवा दिया तो पंगा हो जाएगा। तो यही हम अर्गोनॉमिक्स में करते हैं कि भैया फिजियोलॉजिकल एबिलिटी के हिसाब से और साइकोलॉजिकल नीड के हिसाब से उसको ऐसे काम में रखना। तो ये तीन मुख्य उद्देश्य हैं occupationalhealth के, कि उनकी फिजिकल वर्कर्स की फिजिकल, मेंटल और सोशल वेलबींग को मेंटेन करके रखना और वर्किंग कंडीशन से उनकी हेल्थ खराब ना हो इस पे ध्यान देना, और उनको ऐसा ऑक्यूपेशनल एनवायरनमेंट देना जो कि उनकी फिजियोलॉजिकल एबिलिटी के हिसाब से हो और साइकोलॉजिकल नीड के हिसाब से हो। बस यही occupationalhealth के तीन मुख्य उद्देश्य होते हैं। अब छोटी सी जानकारी और occupationalhealth पे अगर आपको कोई छोटा सा क्वेश्चन आता है तो कि भाई occupationalhealth इंस्टीट्यूट्स, आपको पता है अलग से हेल्थ इंस्टीट्यूट्स हैं occupationalhealth से रिलेटेड, वो कौन-कौन से हैं और क्या करते हैं, क्या करते हैं? तो भाई वो मुख्यतः यही साइंटिफिक स्टडीज़ करते हैं या जानकारी लेते हैं कि भाई अलग-अलग जो एस्पेक्ट्स होते हैं occupationalhealth पे उन पे ध्यान देते हैं। वर्किंग कंडीशंस हो गए, मेंटल हेल्थ हो गई वर्कर्स की, इन सारी चीज़ों पे ध्यान देना या इन सारी चीज़ों के स्टडी करना, ये इनका मुख्य उद्देश्य होता है occupationalhealth इंस्टीट्यूट्स का। कौन कौन से रिसर्च इंस्टीट्यूट्स जो कि occupationalhealth से रिलेटेड हैं वो इंडिया में काम कर रहे हैं या इंडिया में एक्टिव हैं, तो कौन कौन से हैं? सबसे पहले तो सेंट्रल लेबर इंस्टीट्यूट मुंबई का, central mining and research station Dhanbad में जो है, इंडस्ट्रियल टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च सेंटर जो कि लखनऊ में है, occupationalhealth रिसर्च इंस्टीट्यूट या national institute of occupationalhealth Ahmedabad में है, नीरी या national environment engineering research institute जो कि नागपुर में है। ठीक, इनको याद भी कर लेना क्योंकि एमसीक्यू मिले तो नहीं लेकिन आ सकते हैं। तो भाई अगर हम बात करें मुंबई की, तो मुंबई के लोग कैसे होते हैं, वो एकदम लेबर टाइप होते हैं, सुबह से शाम तक काम करते रहना, काम करते रहना, काम करते रहना, लेबर बन जाते हैं बेचारे मुंबई में जाके। तो आप मुंबई से कैसे याद कर सकते हो? मुंबई से आप याद रख सकते हो कि भाई लेबर टाइप की ज़िंदगी है वहाँ पे। तो धनबाद, अगर आपने पचासों पिक्चरों में धनबाद का जिक्र है और धनबाद में माइंस या माइनिंग होती थी, या दूसरी तरीके से याद रखनी हो तो भाई माइंस, माइंस से क्या निकलता है, वहाँ से गोल्ड निकलता है, वहाँ से डायमंड निकलते हैं, वहाँ से कोल निकलता है। तो ये सब माइंस, ये सब चीज़ें क्या हैं, ये पैसा, धन। तो माइन से धन निकलता है, तो माइनिंग वाला जो है वो धनबाद में होगा, ऐसे याद कर सकते हो। लखनऊ की बात करें ना तो लखनऊ में जी हजूर आइए हजूर, मतलब एकदम शालीनता, वहाँ पे आपको टॉक्सिक लोगों की ज़्यादा मिलेंगे ही नहीं। तो टॉक्सिकोलॉजी के लिए कहाँ पे आप चले जाओगे? लखनऊ में। लखनऊ में बहुत ही मतलब नवाब तरह के लोग मिलेंगे आपको, बहुत ही शांत स्वभाव के, बहुत ही इज्जत आदर सत्कार करने वाले लोग मिलेंगे आपको। तो टॉक्सिक लोगों की तो वहाँ पे है ही नहीं ना, तो इसलिए टॉक्सिकोलॉजी के लिए आपको स्टडी करने के लिए लखनऊ भेज दो। सिंपल कि ऐसा इंस्टीट्यूट लखनऊ में आपने खोल दिया, इंडस्ट्रियल टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च सेंटर। उसके बाद एन फॉर आप कर सकते हो, ये एन फॉर नीरी, ये देखो यहाँ पे आपके पास नीरी है, एन फॉर नीरी और एन फॉर नागपुर, तो एन एन आप याद कर सकते हो, ठीक। तो ये हो गया आपका धनबाद वाला, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ माइनिंग वाला, ये आपको धनबाद यहाँ पे दिख रहा है। उसके बाद जो लेबर वाला है, मुंबई में जाके सब लेबर बन जाते हैं, तो सेंट्रल लेबर इंस्टीट्यूट, मतलब लेबर बन नहीं जाते हैं, लेबर जैसे एकदम सुबह शाम काम करते रहते हैं, इसीलिए। उसके बाद टॉक्सिकोलॉजी वाला आपके पास लखनऊ में जो है। उसके बाद occupationalhealth. अब देखो अहमदाबाद के जो लोग होते हैं ना, वो बहुत ही काम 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 के लिए वो होते हैं कि उनके पास काम होना चाहिए, काम होना चाहिए यानी कि उनके पास ऑक्यूपेशन होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ऑक्यूपेशन है तो आपके पास सेल्फ रिस्पेक्ट है, यानी कि आपके पास अहम है, तो ऑक्यूपेशन अहम, तो ऐसे आप याद रख सकते हो। तो ये देखो, ये आपका national institute of occupationalhealth आपका अहमदाबाद में है, ठीक है। और N for NEERI, N for Nagpur, याद रहेगा। तो कैसे याद किया आपने? लेबर, मुंबई, धन, धन कहाँ पे है? माइन से निकलता है। लखनऊ में टॉक्सिक नहीं मिलेंगे। और उसके बाद ऑक्यूपेशन से आपका अहम आता है। उसके बाद N for NEERI, N for Nagpur, याद रहेगा। तो ये कुछ ऑक्यूपेशनल इंस्टीट्यूट है जिनके नाम पे आपको एमसीक्यू आ सकते हैं, ठीक। तो अगर मैं बात करूं सवाल की, तो थ्योरी एग्जाम की बात करें तो इस पे ना occupationalhealth पे आपको वेरी शॉर्ट नोट आने के चांसेस होते हैं और अलग-अलग यूनिवर्सिटी में आया भी हुआ है very short note. Very short note आता है तो आप occupationalhealth के एम्स बता दीजिए, उसके बाद आप उसके इंस्टीट्यूट्स बता दीजिए कौन-कौन से मुख्य इंस्टीट्यूट्स हैं। अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में ना आपको मेन यहाँ पे पूछा जाता है कि occupationalhealth इंस्टीट्यूट्स के ना नाम बता दो, तो आपको ये नाम पता होने चाहिए, प्लस जैसा कि मैंने कहा कि उनके ना शहरों के नाम भी याद होने चाहिए, तो वो भी हमने याद कर लिए। उसके बाद अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट आपको हमारे नोट्स और स्लाइड्स में मिलेंगे वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं। तो इसमें मुझे मिला तो नहीं, लेकिन जो मुझे लगता है कि आ सकता है एमसीक्यू वो है कौन-कौन से रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं, इन पे एमसीक्यू आ सकता है।